हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं किस तरीके से आप अपने किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस का control center कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने वीडियो के इंट्रो के पार्ट में भी देखा होगा, मैंने अपने एंड्रॉयड डिवाइस का control center कस्टमाइज कर रखा है, जिसमें आपको ब्राइटनेस बटन भी कस्टमाइज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सारे जितने भी पैनल्स हैं सारे के सारे कस्टमाइजेशन के साथ आपको देखने को मिलेंगे। उसमें आप अपने हिसाब से कलर कोडिंग भी कर सकते हो। तो काफी अमेजिंग control center ये होने वाला है। तो वीडियो में एंड तक बने रहना, किस तरीके से आप ये सेम टू सेम अपने किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस पे बहुत ही आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपने मोबाइल का control center कस्टमाइज करने के लिए सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर पे, वहां से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, जिसका लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो अब हम इसको करते हैं ओपन। यहाँ से वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना किस तरीके से आपको कौन कौन सी परमिशन को अप्लाई करना है। जी हाँ दोस्तों, ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, तो उसमें कोई टेंशन की बात नहीं है कि इससे कोई प्रॉब्लम होने वाली है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ से करते हैं हम नेक्स्ट। जैसे ही हम नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको I agree पे क्लिक करना है और then यहाँ से गो कर देना है। गो करने के बाद यहाँ से आपसे एक्सेसिबिलिटी परमिशन मांगेगा, तो सिंपली आपको यहाँ से इस परमिशन को ऑन कर देना है। जैसे सिंपली आप परमिशन को ऑन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डेमो दिखाएगा कि आपका control center कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो इसके आपको कर देना है, स्किप कर देना है। फिर यहाँ से आपको बैक आना है। जैसे ही आप बैक आओगे तो यहाँ पर आपके सामने तीन परमिशन और देखने को मिलेंगी। तो सिंपली आपको इनमें से दो परमिशन को अलाउ करना है, तीसरी परमिशन ऑप्शनल है, उसको चाहे तो आप अलाउ कर सकते हैं और आप नहीं भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अब ये सेकंड परमिशन को भी यहाँ से अलाउ कर देता हूँ। यहाँ से मैं गया और इसको मैंने अलाउ कर दिया। इतना करने के बाद हम आ जाते हैं बैक। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके का पेज देखने को मिलेगा, तो आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करते ही ये आपको इसके होम पेज यानी कि मेन पेज पे ले जाएगा। यहाँ पर आपको काफ़ी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, जैसे एक control center अनेबल है, इसको हमें ऑन ही रखना है, ठीक है। यहाँ से आपको इनेबल नोटिफिकेशन है, अगर कोई नोटिफिकेशन आएगा तो उसको भी आपको यहाँ से ऑन रखना है। जी हाँ दोस्तों, नोटिफिकेशन पैनल भी यहाँ से ऑन हो जाएगा और यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हो कि किस तरीके से आपको, जैसे ये control center यहाँ पर अप्लाई हो चुका है तो किस तरीके से आप इसके ये बटन्स वगैरह जैसे ब्लू हो रखे हैं, अभी टॉर्च का बटन येलो हो रखा है, तो इनको भी आप किस तरीके से कस्टमाइज कर सकते हो। जैसे टॉर्च का बटन हमको यहाँ पर रेड रखना है तो हम यहाँ पर रेड करके ओके कर देंगे। तो अब आप थोड़ी देर बाद देखोगे यहाँ पर टॉर्च का कलर भी यहाँ पर रेड कलर का हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इन बटनों को भी कस्टमाइज कर सकते हो। और उसके साथ साथ यहाँ पर आप स्किप करोगे तो साइड में यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया। यहाँ से आप डायरेक्ट ही उस पर क्लिक करके अपनी मेल, जैसे मेल हो गया, आप उस चीज़ को भी डायरेक्ट यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। तो इस तरीके से इस control center में आपको काफ़ी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आप साइड से स्किप करोगे तो ये आपका नोटिफिकेशन सेंटर ओपन हो जाता है। यहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो यहाँ सिंपल आप क्लिक करके यहाँ से देख सकते हो, साइड से अपना control center ओपन कर सकते हो। और ये ब्राइटनेस वगैरह की सारी यहाँ से सारी की सारी की ये 100% वर्किंग है। डिम करोगे तो ब्राइटनेस डिम हो जाएगी, अप करोगे तो ब्राइटनेस बढ़ जाएगी। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी नॉर्मल मोबाइल का control center कस्टमाइज करके काफ़ी यूनिक लुक का बना सकते हो। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि और भी आपके फ्रेंड्स वगैरह अपने मोबाइल का कस्टमाइज कर सके control center. तो दोस्तों मैं मिलता हूँ न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।